नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आप देख सकते हैं मेरे हाथ में है Realme 8 5G और इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ कि आप अपने मोबाइल में face lock kaise set कर सकते हैं। तो फेस लॉक की सेटिंग करने के लिए आपको यहाँ पे चले जाना है सेटिंग पे। सेटिंग पे जाने के बाद स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पे आपको फिंगरप्रिंट फेस एंड पासवर्ड का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। आपको इस पर क्लिक करना है और इसके बाद यहाँ पे आपको ऐड फेस का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो अगर आप डायरेक्ट ऐड फेस पे जाएंगे, मतलब अभी तक आपके फ़ोन में अगर कोई भी लॉक नहीं सेट है, तो जब आप यहाँ पे जाएंगे तो आपको पैटर्न लॉक सेट करने का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो इससे अच्छा है कि पैटर्न लॉक पहले यहाँ से आप लॉक स्क्रीन पासवर्ड पे जाके सेट कर लेंगे और उसके बाद यहाँ पे आप आएंगे ऐड फेस पे। इस पे जाके बाद तो मैंने तो यहाँ पे पैटर्न लॉक लगा रखा है, तो मैं अपना पैटर्न यहाँ पे ड्रॉ कर दूँगी। यहाँ पे जाने के बाद आपको कंटिन्यू का ऑप्शन आएगा और यहाँ पे कैमरा ओपन हो गया है, तो कैमरे पे अपना फ़ोन ऐसे फेस लेके आएंगे सामने अच्छे से और इसके बाद यहाँ पे ये जो रेस टू वेक है आप इसे ऑन रहने देंगे और इसके बाद डन पे क्लिक कर देंगे। और इसके बाद यहाँ पे आपको दो तीन ऑप्शन और देखने को मिल जाते हैं। यूज़ फेस फॉर, जब आप इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आप ऐप लॉक के लिए भी यूज़ कर सकते हैं अपना फेस, और यहाँ पे प्राइवेट सेफ यानी कि फ़ाइल वगैरह हाइड कर रखी है तो इसके लिए भी यूज़ कर सकते हैं। तो आप इन दोनों को ऑन कर सकते हैं अपने हिसाब से। तो मैं अभी नहीं करूँगी, इसके बाद पैक कर देंगे। इसके बाद यहाँ पे आपको ऑटो ब्राइटनेस स्क्रीन रिकॉग्नाइज को ऑन कर देना है। ये इसलिए ऑन करना है जब यहाँ पे आप थोड़ा सा वैसे एरिया में रहते हैं जहाँ पे लो लाइट रहती है, तो वहाँ पे आपका जो ये वाला ऑप्शन काम करता है अच्छे से। तो जब आप अपना फेस लॉक अनलॉक करने की कोशिश करते हैं तो यहाँ पे आपकी जो स्क्रीन की है ब्राइटनेस है वो इंक्रीज़ हो जाती है, ठीक है। तो ये आप ऑन कर लेंगे या ऑफ़ कर लेंगे अपने हिसाब से, और ये आप ऑन कर लेंगे और जब ये आपकी आईज़ ओपन होगी तब ये आपका वर्क करेगा, ठीक है। और इसके बाद यहाँ पे आप इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे आप इसको ऑटो अनलॉक पे रहने देंगे। तो यहाँ पे आप ऐसे करेंगे, ऐसे मतलब जैसे ही आपका फेस दिखेगा वो अपने आप ही अनलॉक हो जाएगा। अगर आप यहाँ पे इसको स्वाइप टू अनलॉक करेंगे ना तो यहाँ आपका आपका फेस लॉक से खुल तो जाएगा, लेकिन यहाँ पे जब आप स्वाइप करेंगे तब ये आपका स्क्रीन खुलेगा। तो यहाँ पे आपको ऑटो पे कर देना है और इसके बाद बैक कर देंगे। इसके बाद आपको यहाँ पे मैं दिखा देती हूँ, आप देख सकते हैं मैंने स्वाइप नहीं किया है और अपने आप ही ये फेस लॉक डिटेक्ट होते ही खुल रहा है। तो इस टाइप से यहाँ पे आप फेस लॉक सेट कर सकते हैं। तो I hope guys ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। इसी टाइप की और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए चैनल विजिट करते रहिएगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।